अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रुकू में जब हम जाते हैं तो उस वक्त क्या पढ़ना चाहिए, रुकू में कौन से कलमात पढ़ते हैं, कौन सी दुआएं पढ़ते हैं, और सजदे में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है, और जब हम सजदे से उठेंगे तो उस वक्त क्या दुआ पढ़ेंगे, और जब हम रुकू से उठेंगे तो उस वक्त क्या दुआ पढ़ेंगे, आप इसके बारे में बताइए। देखिए, जब आप रुकू में जाइएगा तो रुकू में जो दुआ पढ़ी जाती है वो सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, तीन मरतबा पढ़ना है। स्क्रीन पर आप देखकर याद कर लीजिए। जब आप सजदे में जाएंगे तो सजदे में आपको पढ़ना है सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, तीन मरतबा पढ़ना है। ठीक है। जब आप सजदे से उठेंगे तो अल्लाहु अकबर बोलकर ही उठेंगे, लेकिन जब आप ruku से उठेंगे तो उस वक्त आपको अल्लाहु अकबर नहीं बोलना है, बल्कि उस वक्त आपको बोलना है समी अल्लाहु लिमन हमीदा। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, आप उसको देखकर याद कर लीजिए। समी अल्लाहु लिमन हमीदा, समी अल्लाहु लिमन हमीदा, इसको आप पढ़ना है। उसके बाद आप पढ़ेंगे रब्बना लकल हम्द, एक मर्तबा पढ़ना है, एक एक मर्तबा दोनों को। और बाकी अगर जो मर्द हजरात हैं इमाम साहब के पीछे पढ़ रहे हैं, यानी कि जमात के साथ पढ़ रहे हैं, तो वो समी अल्लाहु लिमन हमीदा नहीं बोलेंगे, बल्कि सिर्फ एक मर्तबा रब्बना लकल हम्द बोलेंगे। बिल्कुल आहिस्ता बोलेंगे, ऐसा नहीं कि जोर से बोलना है। हाँ, अगर कहीं आवाज दूर तक नहीं जा रही है और लोग काफी तादाद में है और वो अगर मुकब्बिर बने हुए हैं, यानी कि हर बार हर तकबीर को वो जोर जोर से बोल रहे हैं, तो फिर वो जोर से बोलेंगे, बाकी हजरात जो है बिल्कुल धीरे से बोलेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि बात आपको समझ में आ गई होगी। और बाकी अगर आप किताबों में देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो नमाज के जो मसले मसाइल की किताबें होती हैं, इन तमाम किताबों में आपको ये सारी बातें मिल जाएगी। बाकी आपके मन में अगर कोई सवाल हो तो आप कमेंट पर जरूर बताएं।